को नमस्कार, मैं दीपक कुमार Teaching Wallah पर आप सभी का स्वागत करता हूं। वे सभी स्टूडेंट जो CTET exam की तैयारी कर रहे हैं और टीचर बनना चाहते हैं, मेरे प्यारे बच्चों, Teaching Wallah को ज्वाइन करके आप अपने सपनों को साकार कर सकते हैं, क्योंकि Teaching Wallah एक विश्वास का नाम है जिसने भारत के अनेक बच्चों को उज्जवल भविष्य दिया है। तो मेरे प्यारे बच्चों, शुरू करते हैं आज का शानदार सेशन आप लोगों के बीच। उम्मीद करता हूं कि सभी लोग जुड़ गए होंगे। चलिएगा भाई, आज ये फटाफट शुरू करते हैं। <clears throat> सोनू, मोनू, गोलू, गोल्डी, देखो कितना प्यारा नाम है गोल्डी।
मेरा नाम प्रदीप मारुतिराव आपटे, मैं लातूर महाराष्ट्र में रहता हूँ।
चलेगा भाई, सभी लोग जुड़ गए हैं ना? सभी को गुड इवनिंग, राधे राधे। शुरू करते हैं। आ, साथियों, हम लोग किस टॉपिक के ऊपर बात कर रहे थे बताइए? कल हमने किस टॉपिक के ऊपर बात की थी, कौन बताएगा? देखेंगे कौन कौन कल की क्लास में था, बताइएगा जरा एक बार। मैथमेटिकल इंस्ट्रूमेंट हम लोग पढ़ रहे थे, उसके लगभग आठ क्वेश्चन थ्योरी पढ़ ली थी, बेसिक चीजें पढ़ लिए थे, आठ क्वेश्चन भी हम लोगों ने पढ़ लिए थे, है ना। तो कल की क्लास में क्या क्या हो चुका था देख लेते हैं। बड़ा कल की क्लास में आप लोगों की ये सारी चीजें हम लोग कल कर चुके थे। अब एक जिसका प्रयोग स्थानीय मान के लिए होता है, डाइंस ब्लॉक्स जिसका प्रयोग किसके लिए होता है भाई, स्थानीय मान के लिए होता है। जोड़ घटा गुना भाग के लिए भी हम लोग डाइंस ब्लॉक डाइंस ब्लॉक्स का प्रयोग करते हैं। उसके बाद जियो बोर्ड, जियो बोर्ड ज्योमेट्री की फिगर्स बनाने के लिए जियो बोर्ड का प्रयोग किया जाता है, है कि नहीं। और उसके बाद मैंने आप लोगों को ग्राफ पेपर के बारे में बताया था। डेसिमल की जितनी चीज़ें होती हैं वो सारी चीज़ ग्राफ पेपर पे आती है। एरिया निकालने की बात कहेगा तो भी ग्राफ पेपर का हम लोग प्रयोग करते हैं। ये सारी चीज़ें हो गई थी। मोतियों का प्रयोग कैलकुलेशन में एक्यूरेसी लाने के लिए, परफेक्शन लाने के लिए किया जाता है। छोटे छोटे जोड़ घटा गुना, जोड़ घटा गुना भाग तो नहीं, जोड़ घटा के लिए भी हम लोग मोतियों का प्रयोग करते हैं, है ना। ये ये टेन ग्राम है। टेन ग्राम से क्या होती हैं, छोटी छोटी आकृतियां बनाई जाती हैं और जिससे हम लोग आसपास की एरिया की चीजों से भी परिचित बच्चे को करा सकते हैं। तो इसके बारे में भी कल पढ़े थे। ये पजल था जिससे आ, क्या बोलते हैं कि एक्यूरेसी लाई जा सकती है संख्याओं के ऊपर, कैलकुलेशन के ऊपर। ओके, तो ये सारी चीजें कल की क्लास में हम लोगों ने पढ़ी थी और इसके आठ क्वेश्चन भी हम लोगों ने पढ़ लिए थे। आज हम लोग नौवें क्वेश्चन से पढ़ना शुरू करेंगे। ये लीजिएगा, आज हम लोग कहां से पढ़ना शुरू करेंगे साथियों? यहां से पढ़ना शुरू करेंगे। सभी लोग तैयार हैं? बहुत बढ़िया। CTET के बच्चों की एक खास बात है, मतलब एक जुनून होता है, एक जज्बा होता है आप लोगों के अंदर, एक जो समय पर कोई इंसान आ जाए उससे बढ़िया और क्या हो सकता है। आप सभी लोग टाइम पर आ गए हो, बहुत अच्छी बात है। आज की क्लास की शुरुआत कर रहे हैं भाई। यहां पर देखिए, सीखने सिखाने का कार्यक्रम शुरू किया जा रहा है भाई, और उसमें आज का पहला क्वेश्चन आपकी नजर के बिल्कुल सामने। यहां देखिए, साथियों इस क्वेश्चन के अंदर क्या है, बड़े ध्यान से देखना। प्राथमिक स्तर पर शिक्षार्थियों के लिए व्यवहारिक उपकरणों का महत्व है क्योंकि ये बहुत हेल्प करते हैं। बच्चों एक बात बताओ, अब मैं टीचर, मैं क्लास में क्या लेके गया, मुझे बच्चों को पढ़ाना है सिलेंडर, और मैं ये इंस्ट्रूमेंट लेके चला गया, इसको पढ़ाने में मुझे काफ़ी आसानी रहेगी। ठीक है, मैं आपको आसानी से बता पाऊंगा बेटा देखो ये काउट सरफेस एरिया होता है सिलेंडर का, नीचे का पार्ट सर्कुलर होता है, ऊपर का पार्ट भी सर्कुलर होता है, इसमें तीन पृष्ठ होते हैं, तीनों के एरिया को जोड़ देंगे तो बन जाएगा टोटल सरफेस एरिया। अगर मैं इंस्ट्रूमेंट की हेल्प से आपको समझाता हूँ तो इससे क्या बेनिफिट होगा। देखो एक तो आपके माइंड में ये आता है, ओ भाई मेरे आज तो सर कुछ खास लेके आए हैं, ठीक है, कुछ लेके आए हैं, तो एक सीखने का जज्बा आपके अंदर जरूर आएगा, पहली बात। फिर उन चीज़ों को समझना, अगर मैं बोलूँगा कि काउट सरफेस एरिया, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, आपके मन में होगा ये क्या होता है। मैं बोलूँगा कि देखो रुको एक बार हम आपको बताते हैं, मैं आपको बता आ, मैं आपको कहूँगा कि बेटा देखो ये सिलेंडर है, इसके जो अंदर का पार्ट होता है ना, अंदर का पार्ट उसको बोलते हैं काउट सरफेस एरिया, अंदर के पार्ट को बोलते हैं काउट सरफेस एरिया। समझना आसान हो गया। अब देखो इसका एक पार्ट नीचे होता है गोल, गोल क्या है, सर्कल, सर्कल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर। अब अगर मैं इंस्ट्रूमेंट की हेल्प से आपको समझाऊंगा चीजों को तो आपके कंसेप्ट और अच्छे से क्लियर हो जाएंगे, हो जाएंगे कि नहीं। तो ये हेल्प होती है जो उपकरण होते हैं, जो इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं ना भाई, ठीक है, जो इंस्ट्रूमेंट होते हैं, टूल्स जिसको आप लोग बोलते हो, ठीक है, मैनिपुलेटिव टूल्स से चीजों को आसानी से समझाया जा सकता है, उसके कंसेप्ट को आसानी से समझाया जा सकता है। तो चलिएगा भाई समझते हैं क्या क्या ऑप्शन दे रखे हैं। ये तो आप लोगों को पता लग गया कि जो मैनिपुलेटिव टूल्स होते हैं उसका यूज क्या होता है, बच्चे के कंसेप्ट को अच्छे से क्लियर करना है कि नहीं। चलिएगा अब समझते हैं। मानसिक और मौखिक परिकलन की गति बढ़ाने के लिए, ठीक बात है, परीक्षा में बेहतर, परीक्षा वाला बेटा ये वर्ड हमेशा के लिए नोट कर दो। आप अपना एक काम करो, एक नोटबुक लगा लो, ठीक है, एक पेज पर पॉजिटिव वर्ड, एक पेज पर नेगेटिव वर्ड भी लिखना शुरू कर दो। कभी भी परीक्षाओं की बात करें कि नेगेटिव वर्ड है, आप समझ जाइएगा किसी क्वेश्चन में, किसी ऑप्शन में अगर वो परीक्षा वर्ड यूज करता है, ठीक है, तो एग्जाम्स के लिए ऐसा कुछ बोलता है, तो आप समझ जाइएगा कि वो आंसर आपका कभी भी सही नहीं हो सकता। मूल गणितीय कंसेप्ट, कंसेप्ट को समझाने के लिए बिल्कुल सही है, मूल गणितीय, इसके अंदर सारे के सारे कंसेप्ट आ गए हैं। संकल्पना का मतलब कंसेप्ट से होता है, ठीक है भाई, किससे होता है, कंसेप्ट से होता है।
तो भाई मेरी तरफ से इस क्वेश्चन का जो आंसर होना चाहिए सी होना चाहिए। प्लस सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर होना चाहिए। आप लोग क्या कहते हो? आ, सर बिल्कुल सी ही होगा, बहुत बढ़िया। तो बड़ा ये जो कंसेप्ट है ना, संकल्पनाएं, कंसेप्ट, अवधारणा, ये जो चीज होती है ये सबसे इंपॉर्टेंट होती है। maths के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट होता है कंसेप्ट, ठीक है। चलिए तो सी इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। बेटा यहां पर देखिएगा, कक्षा फोर्थ के विद्यार्थियों को समझाने के लिए one by ten one by hundred से बड़ा है, ठीक है। ये बात आप कैसे समझाओगे बताइए, ये बात आप बच्चे को कैसे समझाओगे कि one by ten one by hundred से बड़ा है। इसको अपन लोग 0.1 भी लिख सकते हैं और इसको 0.01 भी लिख सकते हैं। आप उसको कैसे बताओगे कि ये चीज इससे बड़ी है? तो बेटा एक, एक बात बताएं आपसे, देखो एक तो होता है संख्या चार्ट। देखिए संख्या चार्ट कैसा होता है, ऐसे वाला होता है, एक चार्ट होता है जिसके ऊपर नंबर्स होते हैं। अब डेसिमल वाली चीज इससे तो समझाई नहीं जा सकती, तो ये तो आंसर हो नहीं सकता, नहीं हो सकता ना, इसको तो क्रॉस करो बेटा। फिर होता है आपका अबेकस। अबेकस कैसा होता है? अबेकस बेटा ऐसा होता है, इससे हम लोग प्लेस वैल्यू सिखाते हैं बच्चे को। इससे हम लोग बच्चे को क्या सिखाते हैं, प्लेस वैल्यू। इसके अंदर मोतियां होती हैं, चीजों को गिनना भी आसान रहता है, ठीक है। तो इसमें तो डेसिमल वाली बात है, तो ये भी इस क्वेश्चन का आंसर नहीं हो सकता। डाइंस ब्लॉक्स जो होते हैं ना, उससे जोड़ घटा गुना भाग और प्लेस वैल्यू सिखाई जाती है, लेकिन ये भी इस क्वेश्चन का आंसर नहीं हो सकता, ठीक है। अब आपके पास बच जाता है ग्राफ। बटा इसके बारे में मैंने आपको बताया था। देखो ये, ये 0.2 लिखा हुआ है, 0.2 लिखा हुआ है यहाँ पर, और ये 0.3 लिखा हुआ है, ठीक है साथियों। ये 0.2 है, ये 0.3 है, इनका मल्टीप्लाई करेंगे तो 0.06 हो जाएगा। तो इस तरह की चीजें, इसके अंदर छोटे-छोटे बॉक्स होते हैं, ग्राफ पेपर की हेल्प से हम बच्चे को डेसिमल वाले क्वेश्चन सिखा सकते हैं, ठीक है। ग्राफ पेपर की हेल्प से हम लोग बच्चे को डेसिमल वाली चीजें करा सकते हैं। तो इसका मतलब इस क्वेश्चन का आंसर ये होना चाहिए टेन बाई टेन वर्गाकृत ग्रिड, ठीक है। ग्राफ पेपर की हेल्प से बड़ा ये फ्रैक्शन का मतलब क्या होता है, फ्रैक्शन का मतलब तो डेसिमल से होता है, ठीक है। One by ten, one by hundred, इसको क्या लिखेंगे, zero point one, zero point zero one, तो डेसिमल आ गया। डेसिमल के लिए हम लोग क्या करेंगे, ग्रिड का प्रयोग करेंगे, ग्राफ पेपर का प्रयोग करेंगे, ठीक है ना। तो सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होने वाला है।
कुछ बच्चे बोल रहे हैं कि बी आंसर होगा। बी आंसर अबेकस, अबेकस की हेल्प से आप बच्चे को डिवाइड करना सिखाओगे। ओ मेरे भाई सुनो, आप अबेकस की हेल्प से, ठीक है, बच्चे को डेसिमल कैसे सिखा सकते हो? मोतियों को तोड़ोगे, एक मोती का मतलब एक जीरो से होता है, ठीक है। नहीं बेटा, अबेकस का प्रयोग सिर्फ और सिर्फ आप लोग यूज करोगे स्थानीय मान निकालने के लिए, बस। चलिएगा उसके बाद अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहां पर देखिए, अब फोर्थ क्लास के बच्चे को यह समझाना है कि वन डिवाइड में हाफ, एक बटा में आधा, एक में कितने आधे होते हैं, एक रुपए में पचास पचास पैसे कितने होते हैं, आपको ये वाली चीज समझानी है। ये समझाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा आ, जो चार ऑप्शन दे रखे हैं, कौन सी बात सबसे बेहतरीन है, ये आप लोगों को बताना है। कागज की पट्टियों को मोड़ के समझाना पहली बात, कलन विधि द्वारा एक्सप्लेन करके, एल्गोरिथम, बेटा ये एल्गोरिथम जो कंसेप्ट होता है ना, ये प्लस वन प्लस टू में यूज होता है और आपको फोर्थ क्लास के बच्चे को समझाना है एल्गोरिथम, वो भी एक्सप्लेन करना। ये तो बात से ही लग रहा होगा कि गलत है, है ना। उसके बाद आप लोगों को बताना है मनके और डोरियों का प्रयोग करके। साथियों कैलकुलेशन जो करनी होती है ना, जैसे कि बच्चा गिनने में गलतियां कर रहा है, बीस मोतियां हैं उसको अठारह पढ़ रहा है, कभी बाईस पढ़ रहा है, तो उसमें क्या होता है कि एक डोरी में मन के डाल दो तो बच्चा उसको गिनना आसान करेगा। अब देखो ना कि यहाँ पर रिया रिया कुमारी की दादी जो है वो उसने क्या किया, एक डोरी में एक सौ आठ मोतियां डाल रखी हैं और ऊपर से गांठ लगा दी, एक माला बना ली, हरे रामा हरे कृष्णा हरे रामा हरे कृष्णा, ध्यान भग, कनेक्शन भगवान के साथ जुड़ा हुआ है, और एक सौ आठ बार गिनती है तो वो बीच में धागा गांठ आ जाती है, तो उससे है ना भगवान से कनेक्शन जुड़ा रहता है और वो हरे रामा हरे कृष्णा करके मंत्र पढ़ लेती है पूरे, तो गिनने में गलतियां नहीं होती उससे, ठीक है। जो मोती और मनकों का जो प्रयोग होता है ये कैलकुलेशन में, गिनने में गलती ना हो इसलिए यूज होता है। और इसमें तो बड़ा फ्रैक्शन की बात है, और इसका प्रयोग इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, हमेशा कागज की पट्टियों को मोड़ के बच्चों को समझाते हैं। जैसा कि अच्छा जियो बोर्ड, जियो बोर्ड ज्योमेट्री की आकृतियों के लिए होता है। अब आप लोग देखिए ना, यहाँ पर ये कागज की पट्टियां हैं, एक कागज की पट्टी ली, एक में शेडेड पार्ट है, एक में ब्लैंक है। तो आप बच्चे को समझा सकते हो बेटा कितने आपने ये बॉक्स से बना दिए, दो, उसमें शेडेड पार्ट कितना है, एक है, ठीक है। तो बच्चे को बताया जा सकता है ऐसे कि बेटा देखो टोटल बॉक्स कितने हैं, दो हैं, उसमें से शेडेड पार्ट कितना है, एक है, ठीक है। तो दो में से एक मतलब आधा, तो इस तरीके से बच्चे को ये कहा जा सकता है कि बेटा टोटल जितने बॉक्स हों वो नीचे आएगा, शेडेड पार्ट जितना है वो ऊपर आएगा। तो ऐसे कागज की पट्टियों की हेल्प से बच्चे को फ्रैक्शन खेल खेल में सिखाई जा सकती है। ये सबसे अच्छा तरीका माना गया है। तो कागज की पट्टियों को मोड़ के फ्रैक्शन सिखाना, ओके, ए इस क्वेश्चन का क्या होगा, राइट आंसर होगा। चलिएगा उसके बाद आगे चलते हैं। यहां पर देखो, लो भैया जिसकी बात की थी वही कंसेप्ट आ गया है। दूसरी क्लास की एक लड़की, एक बच्चा जो है वो 223 को 23 पढ़ती है, ठीक है। दूसरी क्लास की जो बच्ची, सेकंड क्लास की जो लड़की है, वो यूं सोचती है कि जीरो का कोई मतलब नहीं होता है, तो उसने इसको 23 पढ़ दिया, इसको क्या पढ़ दिया, 23 पढ़ दिया, गलत पढ़ दिया। तो ऐसे में एक टीचर होने के नाते आप लोग क्या करोगे, कौन सा क्रियाकलाप कराओ करोगे ताकि वो बच्ची को, उस बच्ची का, उसकी गलती का उसे बोध हो जाए, ठीक है। तो बेटा ऐसे में तो आपको मैंने बताया था ना, मन के और डोरियों का प्रयोग करोगे। एक डोरी लोगे, उसमें आप 203 मन के डाल दोगे और गांठ लगा दोगे, फिर उस बच्ची से कहोगे बेटा गिनो इसको, फिर वो गिनेगी तो उसको अपनी गलती का बोध हो जाएगा, ठीक है। सही है भाई, कर लेंगे आप लोग। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहां पर देखिए बेटा, दो चीजें मैंने आपको ग्राफ पेपर के लिए बताई थी। डेसिमल का प्रयोग हमेशा ग्राफ पेपर पर यूज करते हैं। डेसिमल सीखने के लिए, सिखाने के लिए ग्राफ पेपर का यूज किया जाता है। और एरिया निकालने की बात कभी भी हो, क्षेत्रफल निकालने की बात कभी भी हो, तो भी ग्राफ पेपर का यूज किया जाता है। अब देखो टीचर के अलग अलग कंसेप्ट हो सकते हैं। वो टीचर ग्राफ पेपर को लेके कैसे एरिया सिखा रहा है, वो टीचर का कंसेप्ट होता है। अब इस क्वेश्चन में देखिए ना, पांचवीं क्लास में दो पत्तियों के क्षेत्रफल की, अब दो पत्तियों का क्षेत्रफल मतलब क्या है, आइएगा समझाते हैं। पांचवीं क्लास के बच्चे को दो पत्तियां दी गई हैं, छोटी पत्ती और बड़ी पत्ती, ठीक है। अगर मैं आपसे बोल दूं, सुनो, अगर मैं आपसे ऐसा बोल दूं कि, कि ये देखो, अगर मैं आपसे बोल दूं कि देखो मेरे पास दो क्यूब हैं, मैं ऐसे इसको भी क्यूब मान लेता हूं, ठीक है, इसको भी क्यूब मान लेता हूं, इसको भी क्यूब मान लेता हूं। मेरे पास एक ग्राफ पेपर है, मैंने ग्राफ पेपर पर यह रखा और उसके चारों तरफ पेन से है ना, उसके चारों तरफ पेन से मार्क कर दिया। देखा कि इसने यार छह बॉक्स कवर कर दिए। और फिर मैंने इसको रखा, इसके चारों तरफ लाइन खींच दी, देखा कि इसने दस बॉक्स कवर कर दिए। तो इससे हम लोग देख लेंगे कि बड़ी, बड़े पत्ते ने ज्यादा बॉक्स कवर किए तो उसने ज्यादा एरिया कवर कर लिया है क्या नहीं। तो ये चीज आप इसमें देख पा रहे होंगे। एक ग्राफ पेपर है, उसमें एक पत्ता है, एक पत्ता देख पा रहे होगे, उसने कितने बॉक्स कवर किए वो आप लोग ऐसे में देख पा रहे होगे, इतने बॉक्स कवर किए।
तो मतलब बड़ा पत्ता ज्यादा बॉक्स कवर करेगा, छोटा पत्ता होगा वो छोटे कम बॉक्स कवर करेगा। ऐसे में उसने कितना एरिया कवर किया, कितना क्षेत्र, क्षेत्रफल कवर किया, तो ये चीजें हम लोग निकाल सकते हैं। कभी भी बच्चे को क्षेत्रफल, देखो बेटा बड़ी क्लासों में तो ये चीज यूज नहीं करते, छोटी क्लासों में जो प्राइमरी लेवल पर ये चीजें यूज की जाती हैं, ठीक है। तो बस आप इतना ध्यान में रखो कि क्षेत्रफल के लिए हम लोग ग्राफ पेपर का यूज करते हैं, ठीक है, ठीक है भाई। तो ग्राफ पेपर का यूज करेंगे। स्केल से तो लाइन खींची जाती है, धागे के अंदर तो मनके डाले जाते हैं, जियो बोर्ड पे ज्योमेट्री की फिगर्स बनाई जाती हैं, ठीक है ना। तो ग्राफ पेपर का प्रयोग करेंगे। डी इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा भाई, राइट आंसर हो जाएगा मेरे दोस्त। डी इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। चलिएगा उसके बाद अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखना, यहां पर देखिए, तो चलते हैं ना, इस क्वेश्चन को देखिए, बड़े ध्यान से देखना एक बार, बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन है। माना कि साइज में बड़ा है लेकिन उतना आसान भी है, आपके पेपर में पूछा जा चुका है। देखो, प्रदीप को एक टूटा हुआ रूलर दिखाया जाता है। प्रदीप कहां पर है? प्रदीप यहां देखो, इस रूलर को देखो। प्रदीप को यह रूलर दिखाया गया और उससे पूछा जाता है कि रूलर में 5 सेंटीमीटर कहां पर है। डिस्टेंस नहीं पूछी, 5 सेंटीमीटर का पूछा। अब ऐसा थोड़ी ना कि 1 से 5 तक, ऐसे नहीं पूछा कि 5 सेंटीमीटर कहां पर है। 5 सेंटीमीटर तो ये रहा, ठीक है, 5 सेंटीमीटर यहां पर है, ये पूछा गया है। वो रूलर उठाता है और रूलर पर 5 सेंटीमीटर को चिन्हित करता है। प्रदीप ने ये चिन्हित कर दिया, निशान लगा दिया। उसका उत्तर आप सुनिए, वो उसने निशान लगा दिया, ठीक है ना। यह बता रहा है कि उसकी संकल्पना त्रुटिपूर्ण है। कहां त्रुटिपूर्ण है? उससे यही पूछा गया था कि 5 सेंटीमीटर कहां है, उसने निशान लगा दिया। तो ये बात गलत कहां पर हुई? गलत थोड़ी ना है, ठीक है। त्रुटिपूर्ण उसी ने बोल दिया, इसलिए हम लोगों को गलत करना पड़ गया, ठीक है। इसलिए ये देखो आगे देखो कि 5 सेंटीमीटर के बिंदु के रूप में पूछा, नहीं कि लंबाई के रूप में। लंबाई के रूप में नहीं पूछा, उसने किस रूप में पूछा था कि रूलर में 5 सेंटीमीटर कहां पर है, बिंदु के रूप में पूछा गया था। तो दूसरा देखिए, सही है क्योंकि रूलर पर 5 सेंटीमीटर के निशान को चिन्हित किया गया है, तो ये वाली बात तो सही है। गलत बोल रहा है तो गलत है तो गलत, गलत बोल रहा है तो गलत बोल रहा है तो गलत।
गलत कहां पर है? प्रदीप से पूछा गया कि पांच सेंटीमीटर बिंदु कहां पर है, उसने कहा कि पांच सेंटीमीटर बिंदु ये है, ठीक है। तो बड़ा त्रुटिपूर्ण, कहां त्रुटिपूर्ण, सही तो निशान लगाया उसने। बोलता है कि गलत है, काहे का गलत है, सही किया उसने, सही है क्योंकि उस उससे रूलर पर पांच सेंटीमीटर के बिंदु के बारे में पूछा बोला गया था। तो बी इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा भाई, राइट आंसर हो जाएगा। चलिएगा उसके बाद अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अबेकस से आप लोग परिचित हैं, मैं आपको पहले भी बता चुका हूं। अबेकस आप काफी बार देख भी चुके हैं, दोबारा देखना तो दोबारा देख लीजिएगा। मैंने आपको पहले ही बोल दिया था कि अबेकस का प्रयोग एक तो स्थानीय मान निकालने के लिए होता है। अबेकस के अंदर मन के होते हैं, रुको जरा, ठीक है। अबेकस के अंदर क्या होते हैं मेरे भाई, मन के होते हैं। अबेकस के अंदर मन के होते हैं, मन के होते हैं, मोतियां होती हैं, तो कैलकुलेशन तो गलत हो ही नहीं सकती इससे। इससे काउंटिंग करना गलत नहीं होता है, इससे स्थानीय मान निकालना आसान होता है। जब काउंटिंग करना गलत नहीं होता तो कैलकुलेशन करना भी आसान हो जाता है, तो इसका ये हेल्प रहता है, ठीक है। तो चलिएगा क्वेश्चन को आप समझ लेते हैं, है ना। कक्षा दो में अबेकस का प्रयोग खालिस्तान में विद्यार्थियों की सहायता नहीं करता है। नहीं के ऊपर एक विशेष ध्यान चाहूंगा आप लोगों का। देखो किस किस में करता है वो अलग बात है, जिसमें नहीं करता वो बताइए। बिना किसी त्रुटि के संख्याओं को पढ़ने में अगर अबेकस होगा तो हम बिना किसी त्रुटि के संख्या को पढ़ पाएंगे, पहली बात। ये तो सही वाली बात है, हमको तो गलत वाली बात बतानी है। काउंटिंग करने में परिशुद्धता आएगी, परफेक्शन होगा, ठीक है। परफेक्शन के साथ हम लोग क्या कर पाएंगे, काउंटिंग कर पाएंगे। ये वाली बात भी सही है, ये वाली बात भी सही है। अबेकस का प्रयोग प्लेस वैल्यू निकालने में, स्थानीय मान निकालने में प्रयोग किया जाता है, ठीक है। अब आप लोग यहां पर देखिए, शब्दों में दी गई संख्या, संख्याएं, संख्या मैंने मान लिया कि मैंने बोला कि सात, इसको शब्दों में लिखो पहले तो। ये क्या लिख दिया आप लोगों ने, सात लिख दिया। क्या इस शब्द का अबेकस से कोई तालमेल है? क्या अबेकस उसमें इस सात को, देखो जो शब्द होते हैं, वर्ड्स होते हैं, उसमें <clears throat> अबेकस की हेल्प नहीं ली जा सकती, ओके, उसमें अबेकस की हेल्प नहीं ली जा सकती। तो ये वाली बात क्या है, पूरी तरह से गलत है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होने वाला है, बी। आपको गलत वाला ही बताना था। चलिएगा उसके बाद आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक गतिशील गणित सॉफ्टवेयर है जो ज्यामिति, बीजगणित, स्प्रेडशीट, रेखांकन, सांख्यिकी और कैलकुलेशन के साथ उपयोग हेतु आसान पैकेज में आता है? ऐसी कौन सी चीज है इनमें से ये सारी चीज उसके अंदर इंक्लूड होती हैं?
बताइए, इस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों से पूछ लेते हैं। अब कुछ बच्चों को ये नहीं पता होगा कि जियो जेबरा क्या होता है, पैटर्न शेप्स क्या होती हैं, है ना। ये चीज़ें मैं आपको थोड़ा सा दिखा देता हूँ। बड़ा ये तो होता है जियो जेबरा होता है आप लोगों का, ठीक है ना। ये क्या होता है, जियो जेबरा होता है। और स्प्लैश मैथ कैसी होती है, ये स्प्लैश मैथ होती है, ठीक है ना। और बता देता हूँ क्या क्या चीज़ें क्या हैं। और पैटर्न शेप्स, बड़ा ये पैटर्न शेप्स आप लोगों की ये हैं, ठीक है। पैटर्न शेप्स बोला क्या उसने, दिखाना एक बार। आ, हाँ बिल्कुल, पैटर्न शेप्स जो है ना वो आप लोगों की ये हो जाएंगे। एक जैसे सर्कल में अलग अलग पैटर्न पे शेप्स आप लोग देख पा रहे होंगे, देखो सब सर्कल में ही पैटर्न्स बने हुए हैं, ठीक है। और उसके बाद आप लोग देखेंगे ज्योमेट्री पैड, ज्योमेट्री पैड ये आपका एक कंप्यूटर का सॉफ्टवेयर होता है ये भी, ठीक है, एक पैड होती है। तो ये सारी चीज़ें कुछ बच्चों को नाम से बच्चे परिचित कई बार नहीं होते कि जियो जेबरा क्या होता है, नहीं पता, देखा हुआ नहीं है, हो जाता है, ठीक है। पैटर्न शेप्स बेटा ये आप लोगों की पैटर्न शेप्स हैं। एक सर्कल होता है, देखो इनके बीच में आपको सर्कल वाली फीलिंग आ रही होगी और उसमें अलग अलग पैटर्न्स बने हुए हैं, अलग अलग शेप्स बनी हुई हैं। और उसके बाद ये ज्योमेट्री पैड है और ये आप लोगों का क्या रह गया भाई, आप लोगों का रह गया स्प्लैश maths. इसमें क्या होता है इसके बारे में मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ, सुनो। स्प्लैश maths में क्या होता है, इसमें ये होता है कि जैसे कितने ये टॉफी कुछ भी लगा लो यार, कितने आर्टिकल हैं, एक दो तीन चार, तो आप क्या करोगे, चार पेज के ऊपर सर्कल लगा दोगे, चार के ऊपर क्या कर दोगे भाई, सर्कल लगा दोगे। ऐसे में इसमें कितने आर्टिकल दिखाई दे रहे हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, तो छः के ऊपर आर्टिकल। स्प्लैश मैथ में ऐसे बच्चे से बच्चा पढ़ता है, ठीक है, उसकी छोटी छोटी जो काउंटिंग है ना, उसकी काउंटिंग स्ट्रोंग हो जाती है इससे। बच्चा क्या देखेगा स्प्लैश maths में, तीन आर्टिकल हैं, एक दो तीन, और तीन के ऊपर क्या करेगा, सर्कल लगाएगा, ठीक है। जो डिजिट होती है उसकी पहचान हो जाती है बच्चे को अच्छे से। तो फाइनली हमारा क्वेश्चन क्या था ये देख लो, ये सारी चीजें, ठीक है, ज्यामिति, बीजगणित, स्प्रेडशीट, रेखांकन, सांख्यिकी, ये सारी चीजें एक साथ किस पैकेज में आती हैं, तो बेटा ये सारी चीजें आप लोगों की आती हैं जियो जेबरा में आती हैं। ये सारी चीजें किस में आती हैं, जियो जेबरा में आती हैं, ठीक है। आप लोग देख भी पा रहे होंगे ये सारी चीजें आपकी कहां पर आ रही हैं, जियो जेबरा में आ जाती हैं, ठीक है। चाहे वो एंगल्स हो, लाइन हो, सर्कल हो, जितनी भी चीजें हैं ना वो सारी जियो जेबरा के अंदर आती हैं। चलिएगा अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। चलिएगा भाई, इस क्वेश्चन को बड़े ध्यान से पढ़िए और इस क्वेश्चन का आंसर बताइए क्या हो सकता है इस क्वेश्चन का आंसर। गौर से देखिए इस क्वेश्चन को। हस्त कौशल सामग्री, जिसको आप लोग क्या बोलते हो, मैनिपुलेटिव का उपयोग प्राथमिक स्तर पर, साथियों प्राथमिक स्तर पर, प्राइमरी लेवल पर, ठीक है ना, प्राइमरी लेवल पर गणित के शिक्षण अधिगम का अभिन्न अंग है। बताइए हाथ से करना, हाथ का जो कौशल होता है ना, हाथ का कौशल बच्चे को करने दो, बच्चे को अपने हाथ से करने दो, तो उससे क्या होगा देखते हैं। यह प्राथमिक पाठ्यचर्या में अन्य विषयों के साथ संबंध बनाने में सहायता करता है। ओके, वार्षिक निरीक्षण के दौरान स्कूल को बेहतर प्राप्तांक प्रदर्शित करने में सहायता करता है। ओके, यह शिक्षार्थियों को गणित अवधारणा को समझाने में सहायता करता है। ये देखना भाई कितनी बढ़िया लाइन दे रखी है उसने। जो, जो बच्चा हाथ से करेगा ना, हाथ से करेगा, खुद से करेगा, उसका कंसेप्ट, maths का कंसेप्ट ज्यादा स्ट्रोंग होगा। एक तो वो बच्चे होते हैं जो दूसरों की कॉपी ली छाप लिया, उनका क्या होगा, कुछ भी परफेक्शन नहीं होगा, कोई भी कंसेप्ट। अच्छा ये बताओ, एक तो आपने दूसरों की कॉपी से क्वेश्चन नोट किया, क्या आपका कंसेप्ट क्लियर होगा? कभी नहीं होगा। एक होता है आप अपने ही एफर्ट्स लगाते हो, अपने हाथ से काम करते हो, करके सीखते हो, उससे आपका कंसेप्ट क्लियर होगा, होगा ना। तो यही इस क्वेश्चन में थी कि आप अपना काम अपने अपने हाथ का कौशल, ठीक है। कभी कभी एक बार क्या था कि कुछ हम जब पीपीटी बनाते थे, आप मैं मैं अपने बारे में थोड़ा सा बताना चाहूँगा। पीपीटी मैं मुझे नहीं बनानी आती थी कुछ समय पहले, अब तो मैं बना लेता हूँ। तो मेरी मम्मा बार, मैं परेशान रहता था यार आज पीपीटी, आज टाइपिस्ट ने पीपीटी नहीं बनाई, क्लास लेनी है। तो मेरी मम्मा ने एक बात बोली कि दीपक ये काम कर, ये काम खुद सीख ले, अपने हाथ का सीखा हुआ हमेशा अपना ही होता है। तो मुझे ये बात समझ में आ गई, तो मैंने क्या किया, पीपीटी बनाना खुद से सीख लिया। अब देखो आप लोगों की प्रॉपर वे में रोज क्लास होती रहेंगी, और देखो मैं अपनी आ, क्लास में कुछ भी इस तरह के ना फिगर्स जो भी अटैच करनी होती है मैं कर पाऊंगा, क्योंकि मुझे वो सब करना आता है, वो मेरे मेरा हाथ का हुनर है, ठीक है ना। तो ये चीज होती है कि अपने हाथ से अगर बच्चा चीजों को खुद करता है तो यकीन मानिए फिर बच्चे के सारे के सारे कंसेप्ट समझने में बच्चे को हेल्प करेंगी। तो ये वाली बात बिल्कुल सही है, सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। और एक है ना, ये आप उस इस वर्ड को है ना वहां पर भी डाल दीजिए, इस कंसेप्ट वर्ड को, मैथमेटिकल कंसेप्ट वर्ड को पॉजिटिव थिंकिंग में डाल दीजिए। आप नेगेटिव वर्ड और पॉजिटिव वर्ड लिखते हो ना, जहां पर मैथमेटिकल कंसेप्ट की बात आ जाए, बच्चे को ये ये चीज सीखने, बच्चे का कंसेप्ट क्लियर हो रहा है, ठीक है, कंसेप्ट वर्ड कहीं पर भी दिखाई दे, वो लगभग लगभग आप लोगों का आंसर बिल्कुल सही होगा, यकीन मानिए, ठीक है। तो चलिएगा उसके बाद आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहां पर देखिए, लंबाई का मापन पढ़ाते समय एक टीचर, एक अध्यापिका छात्रों को अपनी मेज पर लंबाई पैमाने से नापने के बजाय बिलात या पेपर क्लिप से मापने के लिए कहती है। इस क्रियाकलाप को कराने के लिए उस वो क्यों करवा रही है ये? अच्छा एक बात बताओ, क्वेश्चन का मतलब ये है कि जैसे कि आप क्लास में आए हो, आपको इस टेबल को मापना है, हालांकि आप इस टेबल को देख नहीं पा रहे होगे, मैंने ये सुधा से कहा, सुधा एक काम करो, बड़ा इस टेबल को मापो, ठीक है। वो बोल रही है कि मैं कैसे मापूं इसको, तो मैंने कहा आप एक काम करो, बिलात से मापो। और किससे मापने के लिए बोला था, बिलात से या पेपर क्लिप से। पेपर क्लिप, पेपर कहाँ पर है, ये रहा पेपर, मेरे पास एक पेपर भी है। मैंने उसको कहा इस पेपर को लो, आप इस पेपर, पेपर से मापो। तो उसने ऐसे मापना शुरू किया, ऐसे, एक्यूरेसी तो आएगी नहीं, ये बात तो स्वाभाविक है। और बिलात से मापेगी, कभी तो उसको खींच लेगी, कभी नॉर्मल, कभी ऐसे, तो वो भी एक्यूरेसी नहीं आएगी, ठीक है, मतलब एकदम एक्यूरेट नहीं बता पाएगी उसकी लंबाई कितनी है। तो टीचर ने ये प्रैक्टिकल क्यों करवाया क्लास में, इसके बारे में आप लोगों को बताया है कि बच्चे को ये पता लग पाए, क्या पता लग पाए, आइएगा बात करते हैं, ठीक है। वह विद्यार्थियों को का क्रियाशील गतिविधियों में व्यस्त रखना चाहती है। बड़ा इस वर्ड को भी देख लो, कोई टीचर बच्चे को ये सोचे कि बच्चा बिजी हो जाए और मैं अपनी स्वेटर बुन लूंगी, ऐसा टीचर कभी नहीं सोचता कि बच्चे बिजी हो जाए हम अपना दूसरा काम कर लें। ऐसा टीचर कोई है तो ऐसा नहीं सोचेगा। तो ये वाली बात तो बिल्कुल गलत है कि बच्चे ना इस काम में बिलात से ये टेबल को मापते रहेंगे और मैं अपना दूसरा काम कर लूंगी इतने में, ऐसा नहीं है, ये वाली बात तो गलत हो गई। वह अपने विद्यार्थियों को यह सिखाना चाहती है कि पेपर क्लिप के द्वारा लंबाई का सही मापन कैसे किया जाता है। बेटा पेपर क्लिप से कभी भी लंबाई का सही मापन नहीं हो सकता है। लंबाई का मापन स्केल से आप लोग कर सकते हो, स्केल या फीता, फीते से उसका सही मापन किया जा सकता है। तो पेपर क्लिप के द्वारा सही मापन नहीं किया जा सकता, ठीक है भाई। और उसके बाद आप लोग देखिएगा, वैसे मैं आपको ना आपके नॉलेज के लिए बताना भी चाहूंगा कि मापन में तीन चार बातें आएंगी, ध्यान रखना। जब बच्चा बहुत छोटा होता है तो वो विलोकन के द्वारा चीज़ों को देख के तुलना करके बताता है कि ये छोटी चीज़ है, ये बड़ी चीज़ है, ये छोटा मंकी है, ये बड़ा मंकी है, ये छोटी चॉकलेट है, ये बड़ी चॉकलेट है। वो इशारे करके उसका यही मापना होता है छोटे बच्चे के लिए, ठीक है। जैसे बच्चा बड़ा होता है फिर वो हाथों से, रस्सी से, नॉन स्टैंडर्ड यूनिट्स बोलते हैं इसको। इसको क्या बोलते हैं, दूसरे नंबर पे ये वाली चीज आती है नॉन स्टैंडर्ड यूनिट्स। उसके अंतर्गत अंतर्गत कौन कौन सी चीजें आ जाती हैं, कागज की क्लिप हो गई, पेन से मापना, बिलात से मापना, रस्सी से मापना, इसको बोलते हैं नॉन स्टैंडर्ड यूनिट्स बोलते हैं। उसके बाद बच्चा जब सिक्स सेवन क्लास में होता है तो फिर बच्चा स्केल से मापना शुरू कर देता है, वो स्टैंडर्ड यूनिट्स यूज करता है। वो कौन सी यूनिट यूज करता है, स्टैंडर्ड यूनिट यूज करता है, जिसमें क्या क्या चीजें आ जाती हैं भाई, जिसमें आप लोगों की स्केल्स आ जाती हैं, है ना, वो सारी चीजें स्टैंडर्ड यूनिट्स में आ जाती हैं। उसके बाद बच्चा फोर्थ मतलब और बड़ा होता है, एट्थ नाइन्थ में हो जाता है, तो सेवन्थ एट्थ में, तो फिर बच्चा मैट्रिक्स यूज करता है, किलोमीटर, हेक्टोमीटर, डेकामीटर, ये वो सा, सारी चीज। ये लास्ट स्टेज होती है मापन की, ठीक है ना। तो ये चीज आप लोगों को पता होनी चाहिए। वह चाहती है कि, तीसरा पढ़ना भाई, वह चाहती है कि उसके विद्यार्थी पुराने तरीके से वस्तुओं का मापन करना सीख लें। पढ़ा ये पुराने समय में कागज से मापना, जब फीता स्केल नहीं हुआ करता था, तो ये पहले पुराने तरीके से बच्चा सीखे। बच्चा पुराने तरीके से क्यों सीखेगा भाई? तीन तो गलत हो गई। वह ये चाहती है कि शिक्षार्थी विद्यार्थी मापन के लिए स्टैंडर्ड यूनिट की आवश्यकता को समझे, ठीक है। अच्छा एक बात बताऊं, बहुत गर्मी का समय है, आपको एक जगह से दूसरी जगह जाना है, दस किलोमीटर जाना है, आप लोग पैदल जा रहे हो, पसीने आ रहे हैं, थकान हो रही है, चला नहीं जा रहा, चक्कर आ रहे हैं, तो आप लोगों को यूं लगता है काश गाड़ी होनी चाहिए थी, बाइक होनी चाहिए थी, स्कूटी होनी चाहिए थी। आप उस चीज की आवश्यकता को समझोगे। टीचर बच्चे को यही सिखाना चाह रही है इसके अंदर कि आप इसको मापो और आपको एहसास हो कि आपको इस चीज की जरूरत है। अब बच्चे से वो सही एक्यूरेट सही नहीं मापे, मापेगा तो फिर बच्चा क्या बोलेगा, मैडम कुछ और तरीका बताइए, और कुछ बताइए कि हम इसको सही माप पाएं। फिर मैम कहेगी अरे बेटा आप स्केल यूज कीजिए, फीता यूज कीजिए, ठीक है, उससे आप लोग सही माप पाओ माप पाओगे। तो ये एक्सपेरिमेंट चल रहा था, ठीक है भाई। टीचर क्या चाहती है कि विद्यार्थी मापन के लिए आ, मापक इकाइयों की आवश्यकता को समझे। तो बेटा डी इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा, ठीक है भाई। चलिएगा अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन आंकड़ों के आलेखीय निरूपण के लिए उपयोग नहीं है? बट आप लोग है ना आंकड़े स्टेटिक्स पढ़े होंगे आप लोग, डीआई डाटा इंटरप्रिटेशन पढ़े होंगे। आंकड़े किन किन फिगर से बनाए जाते हैं? बेटा पाई चार्ट है, टेबल्स है, हिस्टोग्राम है, बार ग्राफ है, पाइगनल्स है, इनसे हम लोग आंकड़े इकट्ठे करते हैं, ठीक है। अब आप लोग देखिए ना, आरेख, आरेख को जिसको रेक्टेंगल बोलते हो, आयत चित्र बोलते हो, ठीक है, ऐसे वाले आपको याद भी होगा, याद नहीं है तो मैं बता देता हूँ, इसी को बोलते हैं आयत चित्र, ठीक है ना, इसी को बोलते हैं आयत चित्र। ये हमने हम लोगों ने स्टेटिक्स में पढ़ा होगा। पाई चार्ट आप लोगों का कुछ ऐसे में होता है, पाई चार्ट, ये भी आंकड़ों के अंदर आता है, ठीक है। ये भी आयत चित्र है। हिस्टोग्राम आप लोगों का ये वाला है, ये भी हिस्टोग्राम होता है। इसने क्या दे दिया यहाँ पर, पिक्टोग्राफ बोल दिया। अच्छा चित्र लगा दिया तो पिक्टोग्राफ बोल दिया, ओके। पाइगनल्स टाइप में, फिर इसको पाइगनल्स भी बोला जा सकता है, ऐसे ऐसे पाइगनल्स, इससे भी हम लोग आंकड़े इकट्ठे करते हैं। बट ये तो टॉपिक का नाम है, ये तो एवरेज है, ये एक टॉपिक का नाम है जो प्राइमरी लेवल पर नहीं होता है, ये तो सेवंथ एट्थ में बच्चे को सिखाया जाता है एवरेज, ठीक है बेटा, ये सेवंथ एट्थ में ये ये आंकड़ों में नहीं आता है, एवरेज तो एक maths का टॉपिक है, ठीक है। तो इसने बताया था कि आंकड़ों में कौन सा प्रयोग में नहीं आता है, तो एवरेज प्रयोग में नहीं आएगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। साथियों क्या हो जाएगा? सी, ठीक है। और ये सारी चीजें ना, histogram, bar graph, pie chart, tables, polygonals, polygonals को हिंदी में बोलते हैं बहुभुज, ठीक है, ऐसे वाला होता है। तो ये सारी चीजें आपकी किसके अंदर आ जाती हैं? आंकड़ों के अंदर आती हैं, ग्राफ के अंदर आती हैं, डाटा ग्राफिकल उसको बोल सकते हो आप लोग, है ना। चलिएगा उसके बाद आगे चलते हैं। मन को मोतियों का प्रयोग, मोतियों का प्रयोग निम्नलिखित में से किन अवधारणाओं को समझाने के लिए नहीं किया जाता? जैसे मेरे पास मोतियां हैं तो मैं कौन से वाला कंसेप्ट नहीं सिखा सकता बच्चों को? बेटा मोतियों से कभी आयतन तो नहीं निकाला जाता। आयतन तो बेटा थ्री डी ज्योमेट्री होती है ना, three D geometry, cylinder, cone, sphere, hemisphere, उसमें निकाला जाता है। क्यूब, क्यूबॉइड। चौपड़ का मतलब स्क्वायर से होता है, ये भी मेंसुरेशन के अंदर आता है। तो ये मोतियों का इन आकृतियों से क्या लेना देना? मोतियों से बच्चे को आप लोग संख्या का बोध सिखा सकते हो, मोतियों से फ्रैक्शन सिखा सकते हो, ठीक है, मोतियों से बच्चे को फ्रैक्शन सिखा सकते हो, पैटर्न सिखा सकते हो। तो ए वाला हमारा आंसर बिल्कुल सही होगा। जहां पर आयतन की बात हो, चौपड़ का मतलब स्क्वायर से होता है उसकी बात हो, तो इसमें मोतियों का यूज है ही नहीं। चलिएगा उसके बाद आगे चलते हैं। यहां पर देखिए, यदि एक शिक्षार्थी को संख्या और परिकलन में समस्या हो रही है, परिकलन मतलब कैलकुलेशन करने में समस्या हो रही है, तो आप ये लो भाई, बच्चे को maths में प्रॉब्लम हो रही है, कैलकुलेशन करने में प्रॉब्लम हो रही है, कैलकुलेटर दिलवा दें उसको, कैलकुलिया, कैलकुलेटर, डिसकैलकुलिया की प्रॉब्लम है उसको। बच्चे को कभी maths की कैलकुलेशन में प्रॉब्लम हो तो उसको कैलकुलेटर दिलवा दो, कैलकुलिया, ठीक है। लिखने में प्रॉब्लम है तो बच्चे को ग्राफ दिलवाओ, बच्चा ग्राफ में लिखेगा, डिसग्राफिया। पढ़ने में प्रॉब्लम हो तो डिसलेक्सिया। तो ये कुछ एक चीजें आप लोग ध्यान रखिएगा। तो बच्चे को किस में प्रॉब्लम है, बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। चलिएगा उसके बाद आगे चलते हैं। गणित सभी विज्ञानों का द्वार व कुंजी है, ठीक है, ये बात किसने बोली थी? रोजर बेकन ने ये बात बोली थी, एक बार पूछा गया था पेपर में। गणित सभी विज्ञानों का द्वार व कुंजी है, ये बात किसने बोली थी? रोजर बेकन ने बोली थी। वैदिक, बच्चे भी अक्सर बोलते हैं कि सर वैदिक मैथ सिखा दो, पेपर पूरा नहीं होता, अरे सर जी कुछ करो, हमें वैदिक मैथ, ट्रिकी मैथ सिखा दो। क्यों कहते हैं बच्चे मुझसे ये बात? बताओ, बच्चे हमेशा यही बात क्यों बोलते हैं मुझसे, ट्रिकी मैथ सिखा दो सर, स्पीड के लिए बोलते हैं। अच्छा, बच्चे ये बात बोलते हैं स्पीड के लिए। गणित में गणना करने में कौशल आ जाए और गति गति बढ़ जाए। बच्चों की कैलकुलेशन देखो, कैलकुलेशन स्किल इंप्रूव हो जाए और उनकी स्पीड इंप्रूवमेंट हो, केवल और केवल स्पीड के लिए। सर जी ट्रिक की मैथ सिखा दो, शॉर्टकट सिखा दो, ताकि हमारी क्या हो जाए, स्पीड बन जाए। वैसे पढ़ना चाहते हो तो पढ़ लो। विद्यार्थियों के गणित में समस्या समाधान में कौशल, ट्रिकी मैथ समस्या समाधान में कौशल। देखो मेरी बात सुनो, उसके लिए बेसिक कंसेप्ट सीखना जरूरी होता है। इसने वैदिक मैथ की बात की है। वैदिक मैथ आजकल विशेष रूप से प्राथमिक विद्यालयों में के बच्चों में बहुत लोकप्रिय होता जा रहा है। इसका प्रयोग निम्नलिखित में से किसका विकास संवर्धन में होता है? एक मेरी बात सुनो, बच्चे को आप ट्रिकी मैथ सिखाइए, लेकिन उससे पहले उसका बेसिक जरूर बताइए, कंसेप्ट जरूर सिखाइए। कुछ बच्चे बोलते हैं ना जी हमें तो बड़े वाला नहीं सीखना, हमें तो एक्स से सीखना ही नहीं है, हमें तो इस तरीके से सीखना ही नहीं है, हमको ट्रिक्स से सिखा दो। आप यकीन मानिए वो कुछ भी नहीं कर सकते पेपर में, उनका रिजल्ट एकदम जीरो है, नथिंग, उनका कोई रोल ही नहीं है पेपर में, उनको पेपर देने जाना ही नहीं चाहिए जो सिर्फ ट्रिक के ऊपर काम करते हैं। कहते हैं कि आसमान को छूना अच्छी बात, लेकिन जमीन का साथ कभी नहीं छोड़ना चाहिए। बेसिक चीजों को कैसे छोड़ दोगे? क्या आपको बेस पसंद नहीं है, है ना? तो बेसिक चीजें तो करनी पड़ेंगी ना आपको। बेबी को बेस पसंद है, बट बेसिक चीजें तो आपको करनी ही पड़ेंगी। कंसेप्ट, कंसेप्ट होता है बेसिक, वो तो आपको आना ही चाहिए। अब छोटू को बोलोगे कि भाग के दिखाओ, बेचारे को चलना ना आ रहा, भी भागेगा कैसे? पहले बच्चा चलना सीखेगा, प्रैक्टिस करेगा, बाद में भागना सीखेगा। ओके, तो आप इसमें क्या था भाई, वो डायरेक्ट ऐसे नहीं हो पाएगा। विद्यार्थियों को गणित में एकाग्रता, एकाग्रता की कोई बात नहीं है, एकाग्रता भी मेडिटेशन से होती है, ठीक है। ट्रिकी मैथ से एकाग्रता नहीं आती है। दिमाग में, शरीर में स्थिरता है ना, मेडिटेशन से आती है। आप लोग है ना 10 मिनट मेडिटेशन करोगे तो आपके, आपका माइंड एकाग्र हो जाएगा वहां पर, अगर दिल से करोगे तो। ट्रिकी मैथ से एकाग्रता थोड़ी ना आती है। तो बड़ा सी वाला बिल्कुल सही रहेगा। गणित में गणना करने में कौशल और स्पीड भी बन जाएगी उससे, है ना, कैलकुलेशन फास्ट हो जाएगी, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। <clears throat> कक्षा 2 के कुछ विद्यार्थियों को हासिल, हासिल को क्या बोलते हैं, दोबारा से चीजों को जोड़ना। जैसे मैं आपको बता रहा हूं, जैसे कि मैंने लिख दिया 28 और मैंने लिख दिया यहां पर 35, यहां पर आपने लिखा 3, ये कैरी कहां चला गया, यहां पर, मतलब कैरी को इंक्लूड करके जोड़ना, इसको बोलते हैं रीग्रुपिंग बोलते हैं। रीग्रुपिंग, ग्रुप में दोबारा से जोड़ना, जो कैरी होती है उसको ग्रुप में जोड़ना, नंबर्स में जोड़ना, इसको क्या बोलते हैं, रीग्रुपिंग। कभी भी हासिल की बात करें, कैरी की बात करें, देख लेना भैया रीग्रुपिंग कहां पर है।
ठीक है, तो रीग्रुपिंग आप लोगों का यहां पर आ गया है। रीग्रुपिंग प्रोसेस में बच्चे को प्रॉब्लम्स हो रही है। ठीक है, कक्षा दो के कुछ विद्यार्थियों को हासिल वाले दो अंकों की संख्या में जोड़ने में कठिनाई हो रही है। अब बच्चे ने क्या कर दिया, तेरह का तीन लिख दिया, इसको लिख दिया पांच। इसका मतलब ये है बच्चे के अंदर ये प्रॉब्लम है, बच्चे को रीग्रुपिंग नहीं करना आ रहा। उसने यहां पर तेरह का तीन तो लिख दिया, लेकिन कैरी, कैरी जोड़ा ही नहीं उसने। तो इसको क्या बोलेंगे, इसको हम लोग बोलेंगे बच्चे के अंदर रीग्रुपिंग की प्रॉब्लम है, बच्चा रीग्रुप नहीं कर पा रहा है, पुनः समूहीकरण नहीं कर पा रहा है, उस चीज की समझ नहीं है बच्चे को। तो डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। प्राथमिक स्तर पर निम्नलिखित में से कौन सा गणित का पाठ्यक्रम का भाग नहीं है? प्राइमरी लेवल पर कभी भी बेटा रेशियो एंड प्रोपोर्शनल नहीं सिखाया जाता। आप उसको डाटा हैंडलिंग सिखा सकते हैं, सिमेट्री सिखा सकते हैं, डेसिमल प्राइमरी लेवल पर होती हैं सारी चीजें, लेकिन ratio and proportional seventh eighth में बच्चे को सिखाया जाता है। प्राइमरी लेवल पर रेशियो प्रोपोर्शनल नहीं होता है। ठीक है, ये चीज आपको ध्यान रखनी होगी। अनुष्का, तो ये आप Maha Pack के बारे में जो भी बात कर रहे हैं ना, आपके पास इंक्वायरी नंबर हम लोग हर बार देते हैं आपको, आप उनसे बात करो। और हमारे टीम्स के दूसरे मेंबर्स इस चीज़ को संभाल रहे हैं, मैं आपका मैसेज पहुंचा दूंगा, लेकिन मैं इन चीज़ों में इन्वॉल्व नहीं, मुझे नहीं पता इन चीज़ों के बारे में। आप सौरभ सर से बात कर लीजिएगा एक बार, या फिर हम आपके पास इंक्वायरी नंबर भी तो होंगे ना, इंक्वायरी नंबर होंगे, आप एक बार बात कीजिएगा इंक्वायरी नंबर पर, जो भी आपकी प्रॉब्लम है। तो हम लोग टीचर्स लोगों का ये ये रिस्पॉन्सिबिलिटी रहती है कि आपको अपना टीचिंग में अपना काम करना है। हर चीज़ के लिए अपना अपना एक टीम बनी हुई है यहाँ पर pw में। आपकी कोई भी डाउट है, आप आपके पास इंक्वायरी नंबर होगा ना, आप एक बार बात कीजिएगा। हाँ, हम इतना जरूर कर सकते हैं, आपका मैसेज आगे पहुंचा सकते हैं। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहाँ पर देखिए साथियों, आज हम लोग इतना ही करेंगे भाई, ठीक है ना, आज यहाँ तक कर लीजिएगा आप लोग। काफ़ी सारे क्वेश्चन कर लिए हमने और बड़े प्यार से करें और समझ भी आ गए होंगे आप लोगों को। और आगे की जो pedagogy की क्वेश्चन है वो कल रहेगी, तीसरी क्लास, दो क्लास, आज दूसरी क्लास थी आप लोगों की, ठीक है। तो साथियों आज हम लोग इतना ही करेंगे, आप लोग क्लास मिस मत करिएगा, ध्यान रखिएगा। लगातार आप ना दस से पंद्रह दिन पहले pedagogy के ऊपर थोड़ी कमर कस लो, pedagogy अच्छे से समझ लो। कंटेंट तो अपना बाएं हाथ का खेल है, ठीक है, उसको तो बड़े प्यार से अपन लोग निकाल ही लेंगे।
बात नहीं हो पा रही है तो एक काम करता हूँ, मैं बात करता हूँ एक बार, ठीक है ना। वैसे ग्रुप में ना Maha Pack को लेके बात चल रही थी, मैंने सारे मैसेज पढ़े नहीं, काफ़ी लंबी वार्तालाप हुई है आज, ठीक है। तो एक दो बच्चे के डाउट्स आए थे, तो ये मैसेज तो वहाँ पर पहुँच भी गया, मैं भी बात करूँगा, पक्का करूँगा, ठीक है भाई। और आज हम लोगों ने जितना भी पढ़ा, आप इन सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से पढ़ना समझना एक बार, और शुरुआती दौर में एक बार pedagogy के ऊपर थोड़ी पकड़ अच्छी बना लो, क्योंकि CTET में ना pedagogy का रोल बहुत बड़ा है, ठीक है। तो मिलते हैं फिर आप लोगों से अगली क्लास में कल शाम को सात बजे। Thank you, thank you very much, bye bye, take care. ऐसे ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। कहते हैं कि ज़िंदगी में सदा मुस्कुराते रहो, मुस्कुराना ज़िंदगी की ज़रूरत है, और ज़िंदगी जियो इस अंदाज से कि तुम्हें देख के लगे कि ज़िंदगी कितनी खूबसूरत है। तो साथियों आज के लिए इतना ही, थैंक यू।